Hello everyone, this is Nikhil, I am from CareerKick Services. तो यार जैसे आप सभी को पता होगा कि राजस्थान नीट आयुष की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, पोर्टल भी ओपन हो चुके हैं। अभी तक हमारे ऑल इंडिया कोटे का शेड्यूल आया हुआ था, जो थोड़ा सा एक शेड्यूल को लेकर बच्चे कंफ्यूजन में थे, then वो शेड्यूल भी क्लियर कर दिया गया है। फिलहाल अभी जो यहाँ पर जो शेड्यूल मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर, ये हमारे स्टेट कोटा एंड एन आर आई कोटे का शेड्यूल है। फोर्टीन्थ से रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन लिंक भी I think activate हो चुका है, अभी वो भी दिखा देते हैं। अभी हम इसकी करंटली इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, वेबसाइट पर मैंने ओपन कर रखा है सारा, ठीक है। अभी चलो रजिस्ट्रेशन देख लेते हैं, इन्होंने एक्टिव कर रखे कि नहीं कर रखे हैं। थोड़ी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दी हुई है कि आपने ब्रोशर और जो हमारी टर्म्स रूल्स हैं वो आपने पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं। तो then जैसे आप इसको ऑन करेंगे तो उसके बाद पूरा का पूरा प्रोसेस आ जाएगा इस तरीके से। यहाँ से आपको login I D password generate करना होगा। दो चीज़ें बहुत अच्छे से रखिएगा कि आप ईमेल आईडी बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे और फ़ोन नंबर भी सही होना चाहिए और वो ऐसा नंबर होना चाहिए जो वो प्रॉपर आपके पास ही हो, है ना, उस पर कुछ प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो डैडी के पास में then उसमें ओ टी पी आएगा, फिर वो प्रॉब्लम होती है, because उनके फ़ोन पर काफ़ी बार ओ टी पी आता है, then वो ध्यान नहीं देते हैं, या कोई अलर्ट आता है या कोई नोटिस आता है। तो जो आपका पर्सनल नंबर है स्टूडेंट का, फिलहाल आप अपना ही नंबर उस पर एनरोल करिए। ईमेल आईडी एकदम सही होनी चाहिए। अब यहाँ पर अगर हम बात करें स्टेट कोटा काउंसलिंग के शेड्यूल की, तो ऑलरेडी मैंने ऑल इंडिया कोटे पर शेड्यूल पे मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। तो फिलहाल यहाँ पर जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो स्टेट कोटे के काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस देख लेते हैं क्या क्या है इनका भी। देखिए पोर्टल फोर्टीन से ओपन हो रहा है, ठीक है, ट्वेंटी तक रजिस्ट्रेशन डेट है, चॉइस फिलिंग का डेट ट्वेंटी टू तक है, ठीक है, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू के बीच में है। Then allotment Christmas को आ रही है, फर्स्ट अलॉटमेंट इनकी क्रिसमस को आ रही है और थर्ड तक सॉरी ट्वेंटी नाइन्थ तक इनकी रिपोर्टिंग वगैरह है और जो है सेकंड राउंड की अपडेट ये लोग दे देंगे नेक्स्ट उस पर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अब इनकी जो इस जो स्टेट कोटा की काउंसलिंग है, आप इसको देख सकते हो। ऑल इंडिया कोटा तो काफ़ी इनकी फास्ट चल रही है फिलहाल। जो स्टेट कोटा की है फोर्टीन से ट्वेंटी के बीच में रजिस्ट्रेशन तो है। देखो यहाँ पर एक बहुत आ, आ, सही पॉइंट लिखा हुआ है, candidate who does not fill application form will not be eligible for allotment. देखो इसका मीनिंग ये भी है, मैं आपको बता दूं थोड़ा सा ये कि यार देखो प्राइवेट कॉलेज में या गवर्नमेंट कॉलेज में कोई भी ऐसा मोड ऑफ एडमिशन नहीं है कि जिसके थ्रू आप जाकर डायरेक्टली एडमिशन ले लो। कॉलेज में आपको काउंसलिंग करानी पड़ेगी, काउंसलिंग में एनरोल करना पड़ेगा, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा।
ठीक है। तो जो भी अपडेट, जो भी इंफॉर्मेशन लेनी है वो कहाँ से लेनी है, हमको काउंसलिंग से लेनी है। सारी चीज़ें हमको कहाँ से अपडेट लेना है, राजस्थान की अगर आप काउंसलिंग में अपीयर हो रहे हो, Rajasthan Raj R A J Ayush counselling dot com search करो, आपके पास पोर्टल आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारी अगर हम पब्लिश करने की बात करें, जो मेरिट लिस्ट, मतलब कि जो एक टाइप की जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आती है वो ये यहाँ पर पब्लिश कर देंगे हमारी। आ, इन्होंने दे रखा है publishing of provisional list for verification P W D, defence और पैरामिलिट्री, मतलब एन आर आई वगैरह की जो एक लिस्ट आती है प्रॉपर, ये उसको पब्लिश करेंगे। Then जो हमारा सेकंड स्टेप है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, देखो चॉइस फिलिंग से पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब जगह होता है, ठीक है। तो then यहाँ पर इन्होंने document verification before the counselling board Jodhpur for P W D, defence and N R I candidate as per the notification available at the website, ठीक है ना। तो देखो हाँ, अब जैसे कुछ सेंटर वगैरह बनाए जाते हैं, then P W D वालों को बताया जाता है कि आपको यहाँ का सर्टिफिकेट जाकर अपना अप्रूव कराना है टॉल, वो पूरा उनका प्रोसेस होता है, ठीक है। तो वो इन्होंने डेट दे रखी है सेवन्थ ऑफ जनवरी। तो देखो अभी तक फर्स्ट राउंड के अलॉटमेंट नहीं आई है, लेकिन फर्स्ट राउंड के अलॉटमेंट ऑल इंडिया कोटे वाले में फिफ्थ जन ट्वेंटी फिफ्थ को आ रही, ट्वेंटी फिफ्थ को क्रिसमस वाले दिन फर्स्ट राउंड की अलॉटमेंट आ जाएगी। अब यहाँ पर क्या करेंगे फिर वो स्टेट कोटे का जो प्रोविजनल एक मेरिट लिस्ट होती है, तो देखो ये यार जो ऊपर जो मेरिट लिस्ट यहाँ पर ये दे, जो दे रखी है ये वो पी डब्ल्यू डी वगैरह के लिए है, और यहाँ पर जो मेरिट लिस्ट है ये कॉमन मेरिट लिस्ट आएगी कि स्टेट कोटा की प्रॉपर लिस्ट बन के आती है ना, जैसे यू पी की आई थी, हर स्टेट की आती है ऑलमोस्ट। और उसके बाद आप चॉइस, हाँ फिर ये थर्टीन को आएगा, तो then काफ़ी मतलब एक्सटेंड होते हुए हमको यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद डिपॉजिट the counselling fees, हमको काउंसलिंग फीस सबमिट करना है, and choice filling including filling up and saving जो भी चेंज वगैरह है, then वो लास्ट डेट इसका देख लो, उसके बीच में ही आपको चॉइस फिलिंग करनी है। फोर्टीन और सिक्सटीन के बीच में आपको चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। और जो पेमेंट वगैरह की इन्होंने टाइमिंग दे रखी है तो टाइमिंग देख लो, उसी के बीच में पेमेंट वगैरह करनी है। और विथ ऑटो लॉकिंग, यार देखो इसमें ऑटो लॉकिंग भी अवेलेबल है, इनकेस अगर आप चॉइस फिलिंग वैकेंट छोड़ देते तो then ये लॉक हो जाएगी। जैसे यू पी में है ऑटो लॉकिंग नहीं थी यार, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको चॉइस फिलिंग के पहले पे करना है, then जैसे आप वेरिफिकेशन होगा then आप पे करेंगे, आपका चॉइस फिलिंग पोर्टल एक्टिव हो जाएगा। In case no seat allotted in in any round, ठीक है, मतलब कि जो राउंड वन था अभी तो राउंड वन ही चल रहा है। The counselling fees will be, अच्छा ये कॉमन एक इन्होंने नोट दे रखा है, the counselling fees will be refundable, मतलब कि refunded on the completion of counselling process in the mentioned bank account provided during registration. मतलब रजिस्ट्रेशन पीरियड के टाइम पे कि आपसे अकाउंट डिटेल्स लेंगे, तो आप कैफे वाले भैया के अकाउंट डिटेल्स मत रखिएगा, आपको अपनी ही अकाउंट डिटेल्स रखनी है, ताकि वो जो रिफंडेबल अमाउंट कभी आता है इन फ्यूचर में तो वो आपके ही अकाउंट में आए, ठीक है।
और उसके बाद publishing of round one allotment information, तो राउंड वन की जो अलॉटमेंट आ रही है वो आ रही है नाइनटीन ऑफ जनवरी को। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी थर्ड जनवरी के बीच में इनका जो फिजिकल वेरिफिकेशन होता है, मतलब जो डिमांड ड्राफ्ट वगैरह कॉलेज अलॉटिंग का लेकर जाना होगा, ठीक है, वो सारा आपको इनका जो काउंसलिंग रूल आया वो पढ़ लेना, वहाँ पर सब कुछ मेंशन है कि किसकी क्या फीस है, है ना। तो आपको डिमांड ड्राफ्ट ले जानी होगी जो आपको कॉलेज यहाँ पर, हाँ ये लाइन पढ़ लो, downloading allotment letter and reporting against first round counselling for deposition of original documents prescribed college fees through demand draft. तो देखो क्या है ना कि उसमें एडमिशन लेटर में सारा चीज़ मेंशन होकर आएगा, उधर आपको टाइम भी दिया गया है, नाइनटीन को अलॉटमेंट आएगी, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थर्ड के बीच में आपको वहाँ पर फिजिकल रिपोर्टिंग एक तरह से करनी है, ठीक है। अब यार सेकेंड राउंड के लिए आगे फिर आपको अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है, तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। तो ये वेबसाइट आप अपडेटेड रहो, अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप कमेंट करके बताइए, then हम उस पर वीडियोस लाते रहेंगे। रेस्ट ऑफ it आप हमारी पेड काउंसलिंग सर्विसेज भी ले सकते हैं। काउंसलर का कॉन्टैक्ट नंबर हम आपको डिस्क्रिप्शन पर प्रोवाइड करा देंगे, then आप कॉल करके कॉन्टैक्ट कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन फॉर्म में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है आप मुझे कमेंट करके बताइए, हम रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे फिल करें हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। रेस्ट ऑफ it अगर कुछ प्रॉब्लम आती है then. तो आज का वीडियो यहीं तक, और इसी तरीके से कॉलेज रिव्यू के रिगार्डिंग, काउंसलिंग के रिगार्डिंग अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी, किसी नए अपडेट, किसी नए रिसर्च के साथ में। और यार एक इंपॉर्टेंट चीज़, अभी बहुत सारे बच्चों को मिसगाइड या मिसलीडिंग टाइप का किया जा रहा है, because कुछ एक कैंडिडेट था पाँच सौ सोलह स्कोरिंग थी एक बच्चे का, और मेरे पास क्वेरी आया पाँच सौ पच्चीस स्कोरिंग है, होम स्टेट भी वेल एंड गुड है, है ना, मतलब कि वेल एंड गुड का मतलब अच्छे खासे कॉलेज है, उसको कहीं ना कहीं कॉलेज अलॉटमेंट आ सकती है गवर्नमेंट में, है ना। तो जब स्कोरिंग ठीक है तो उसको मतलब प्राइवेट कॉलेज की तरफ से कुछ लोग मतलब बोल रहे हैं कि आप प्राइवेट कॉलेज में आ जाओ then direct admission मिल जाएगा। तो then अगर कॉलेज का भी डायरेक्टली अप्रोच करना है तो then आपको बिल्कुल नहीं जाना होगा, ठीक है। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।